दोस्तो मेरे चैनल से जुणने के लिए सब्सक्राइब आप्शन पर क्लिक कीजिए और आप चाहते हैं मेरी वीडियो अपलोड होते ही आपके पास मैसेज आ जाए तो बैल आइकॉन को भी आउन कर दीजिए नमश्कर दोस्तो मैं आमित कुद्वाल आप लोग का स्वागत करता हूँ मेरे चैनल में और आज हम बात करेंगे कि किस फिंगर में हमें कौन सा रत्न धारन करना है बहुत इंपोर्टन टॉपिक है बहुत से हाथों में मैंने देखा है कि गलत फिंगर के अंदर गलत रत्न हो उस रत्न के माध्यम से हमें मिले तो सबसे पहली बात जो बॉयस है उन्हें अपने राइट हैंड के अंदर रत्न धारन करना है यह अनौर गर्म विज्ञान है उसमें कर्म से रिलेटिड जो हाथ है उसको प्रैफरेंस दी जाती है लेकिन भारती है जो अर्द नारेश्वर सिस्टम से जुड़ी है उसमें सदेव बॉइस को राइट हैंड में और गर्ल्स को सदेव लेफ्ट हैंड में ही रत्न धरन करना है यह आप याद रख लीजिए अब रत्नों को याद कैसे रखें कि कौन सी उंगली में कौन सा रत्न धरन करना तो बहुत इजी गोइंग में आपको आज यह चीज़ समझाने वाला हूं बहुत आसान तरीके से आपके दिमाग में फिट हो जाएगी देखें तीन तरह की रेखाएं होती है यह मस्तिष्क रेखा है और यह हमारी जीवन रेखा है यह हमारी लाइफ लाइन है इस तरह की तीन मेजर रेखाएं होती है भागे रेखाएं और बाकी बारिक रेखाएं भी होती है तो अब आपको यहाँ पर यह देखना है कि कौन सी उंगली के जस्ट नीचे कौन सा और उसके बिल्कुज पास जो शेत्र है वह है शनी देव का जहां पर हमारी भाग्य रेखा जाती है और शनी देव के पास जो हमारा बुद्ध देव का है, जो हमारे व्यापार, बिजनस, जो हमारी भच्चों से रिलेटर रेखा है और जो अफेर से रिलेटर रेखा है और साथ-साथ के अ psychic life है, वो भी यहां से देखी जाती है, marriage line भी हां से देखी जाती है तो इस तरह से हातों के अंदर कुछ परवत होते हैं जो mention होते हैं अब इसका connection रत्मों से है और इसका connection जोतिश विज्ञान से भी है देखिए बिल्कुल सिंपल तरीके से आपकी चीज समझ में आ जाएगी confusion वाली बात ही नहीं है ब्रसपती देखा रत्म कहलाता है इस उंगली में ही आपको पहनना है तो राइट हैंड में और गल्स है तो लेफ्ट हैंड में पहनना है यह आप बिल्कुल fix कर लिजी अपने दिमाग में और पुखराज की जो यह उंगली है इंडेक्स इंगर इसमें कोई दूसरा रत्म धारन नहीं किया जाता सिंगल सिर् परिवार चाहिए ब्रसपती देव है तो इनके पास बहुत सी चीज़े हैं जिसकी कुंडली में ब्रसपती अच्छा होता है अच्छी position में होता है उसको life में बहुत कम problems आती है यह शनी देव का शेत्र कहलाता है शनी देव का शेत्र कहलाता है तो यह जो सबसे बड़ी उं सदेव इस उंगली में धारन किया जाता है देन उसके बाद यह सूरे देव की उंगली है तो इसमें धारन किया जाता है मानक क्योंकि सूरे देव का जो रतन है वो कहलाता है मानक देन उसके बाद बुद्ध देव की उंगली है उसमें पहना जाता है पन्ना सदेव पन्ना इसी उंगली में पहना जाएगा, इसके बाद दो शेत्र और हैं, वो भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, यह कहलाता है, चंदर शेत्र, हमारे हाथ का जो यह शेत्र है, चंदर शेत्र कहलाता है, यहां से विदेश यात्राएं भी देखी जाती है, और भागे रेखा अगर कि यहां से निकलती है तो उसका वी फेक्ट पढ़ता है और यह जो शेथर कहलता यह कहलता मंगल जहां पर हमारी lifeline और हमारी मस्तिष निची का बशाई न deflectना रेवह यह वह सम्मानुक्ऺ क हते यह मंगल शेत्र कहलाता है तो अब यहां पर दो रत्न और बच गया है यहां पर एक नो उनकुल जो पर्वत है इस उपर वादी उंगली उसमें उसके बाुब उपर वाला शेत्र यानि यहां से भी आप कैल्कुलेट करें तो दो उंगलियां लगबग कवर होती है शुक्र से जो ब्रस्पति देव शनी देव की लेकिन शनी देव इनके अती मित्र है इसलिए शुक्र देव का जो रत्न है जो कहलाता है ओपल वो सदेव आपको धारन करन है इस उँगली के अंदर ओपल जो आपको धारण करना है वो शनी देव की उगली जह सबसे बड़ी जो अंगली इसमें आपको धारण करने और इसके ही बाद आप मंगल्य improves क्यों कि पूरा ही है तो यह पर मित्र जो उगली है वो देखी जाती है तो मित्र उंगली जो है वो है यहाँ पर सूरे देव की मंगल देव सूरे देव के अति मित्र है तो आपको जो कॉरल धारन करना है यानि जो मूंगा धारन करना है वो सदैव धारन करना है सूरे देव की उंगली के अंदर अब कौन-कौन से धातूं के अंदर इसे धारन करना है तो दोस्तों कौन कौन से धातूं में इने धारन करना है वो भी आप समझ लीजी है पुखरास सदय धारन किया जाता है सोने में गोल्ड के अंदर दैन उसके बाद नीलम जो धारन किया जाता है वो सदय किया जाता है पंच धातू में या तो आप इस से धारन करें पीतल के अंदर देन उसके बाद कभी भी सोने में या चांदी में से धारन नहीं करना इसे पंच धातु में ही आपको धारन करना है नीलम को देन उसके बाद ओपल, ओपल सदय धारन किया जाएगा चांदी के अंदर, चांदी में ही ओपल को धारन करना है, सोने में धारन नहीं करना है, ओपल जो है वो शुक्रदेव का रतन है, सबसे जादा जो powerful है और effective है वो ओपल ही है, जबकि diamond भी लोग पहनते हैं, जरकिन भी पहनते हैं, और इस देन उसके बाद बात करेंगे मानक और मुंगे की, मानक और मुंगा दोनों ही आप सोने में धारन कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर पीतल या पंच दातु में भी धारन कर सकते हैं, देन उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे मोती और पन्ना, पन्ना और मोती दोनों ही चा धरन किये जाते हैं वो चांदी में धरन किये जाते हैं तो यह कुछ information थी दोस्तों रतनों के बारे में कौन सी finger में आपको कौन सा रतन पहनना यह बिल्कुल fix है इसमें एक प्रतिशत भी इदर उदर आपको बदलाव नहीं करना है अगर आपने गलत रतन धरन किये हैं कोई द हैसुनिया और साथ-साथ के अंदर second number का जो रतन है जो राहुदेव का रतन है जिसे कहते हैं गोमेद यह दो रतन मैं preference नहीं करता हूं कारण क्या है देखें यह मेरा personal experience है ऐसा नहीं कि मैं लोगों को पहले recommend नहीं करता था करता था उनकी कुंडली के recording की राहु उच्च की स्तिती में है या राहु की दशा चल रही है और अच्छी position में तो करता था लेकिन इन दौनों का जो character है चरित्र है जो department है इनके पास वो थोड़ा सा सामाजिक नहीं है समाज से इंसान को काट देता है और परिवार से दूर हटकर या परिवार से परिवार से इनसान कटना स्टार्ट हो जाता था या कभी-कभी गलत दिशाओं में भी चला जाता था क्योंकि इनके पास जुआ सट्टा लोटरी शराव जितने भी नेगेटिव डिपार्टमेंट्स हैं यह दौनों देवता जो है उनके इनके पास ही है और जो सीधे-सीध तो कभी भी लहसुनिया गोमे धरन करने के लिए मैं अब सला नहीं देता हूं किसी को भी क्योंकि ऐसे रिजल्ट्स है मैं आपसे सारी बातें को कर रहा हूं जो परसनल एक्स्पीरियंस है जो मैं अनुगाव कर रहा हूं फील कर रहा हूं बहुत से ऐसे जो कुंडली के अं को परीक्रेशर रखतें तो आको यह यह पता होगा कि इंशेत्रों के अंदर यह परवत होते हैं ऐसे रिलेटिड्स यहां साइन होता है यह नंकी study की जाती है तो उससे रिलेटिड मैंने आपको इंफोर्मिशन दी यह information आपको अच्छी लगी है तो please like कीजिए इस वीडियो को share कीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जिससे लोगों को सही जानकारी मिल सके और अगर उन्होंने कोई गलती करी है कोई ऐसी finger के अंदर रत्न धरन किया है जो वास्त में वहाँ नहीं होना चाहिए अब सूर सूरे दे की उंगली होती है उसमें लोग गोमेद धरन कर लेते हैं जबकि दोनों एंटी पाल्टी आए शारीडिक प्राब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है शारीडिक बिमारिया लगनी यानि कस्ट होना स्टार्ट हो जाता है और accident की संभावना भी बन जाती है अगर किया है तो उनको सही जानकारी मिले और उनका जीवन सही हो सके माध्यम बनी है इसके लिए आप लोग अगर इसका माध्यम बनेंगे किसी की help कर पाएंगे तो बहुत ही भड़िया बात है उसका फाइदा आपको भी मिलेगा तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए माधा आपको भी में तो आपको भी मिलेश अपस्तों मिलेश अपस्तों मिलेश जड़िया रज़ हैं है种 और उनकारी मिले चाहारे चाहरे इसक्रादेट आपको आपको भी मिलेश जड़ून के अधार अख़ उनकारे Psalmen.